नमस्ते फ्रेंड्स, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। Bangladesh को आज़ादी मिलती है 1971 में और सबसे पहला चुनाव होता है 1991 में। उसके बाद साल 1975 से लेके साल 2024 तक, यानी कि इस साल तक टोटल 29 अटेम्प्ट्स हो चुके हैं तख्ता पलट के। एज एन इंडियन हमारे लिए ये बेहद ज़रूरी होता है कि हम इन सब डेवलपमेंट को देखें और वहाँ से समझें। जो आज के डेट में Bangladesh में हो रहा है ये कहीं ना कहीं एक बहुत ही परफेक्ट ग्राउंड देता है उन सभी देशों को जो किसी भी तरीके से Bangladesh में घुसना चाहते हैं और अपने इंटरेस्ट को साधना चाहते हैं। यहाँ पे दो देशों का जो रोल है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, एक तो Pakistan का और दूसरा चाइना का। अगर स्पेसिफिकली Pakistan के बारे में बात किया जाए तो Pakistan का आर्मी और वहाँ के आईएसआई और उसके बाद चाइना के द्वारा फंड दिया जा रहा। जहाँ पे Pakistan का जो होल एक कहीं ना कहीं जो इंटेंशन है वो ये है कि जो 1971 के वॉर में जो Bangladesh Pakistan के हाथ से निकल गया था उस एम्बेरसमेंट को किसी भी तरीके से कम किया जाए। नॉर्मली कितनी बार हम किसी भी प्रोटेस्ट को बहुत हल्के में लेते हैं और हमें लगता है कि ये तो बस एक सिंपल सा प्रोटेस्ट है। अगर हम Bangladesh का इंसिडेंट को देखेंगे तो यहाँ पे इनिशियल डेज में वहाँ के जो students थे वो रिजर्वेशन के खिलाफ प्रोटेस्ट कर रहे थे, लेकिन कहीं ना कहीं जो मोमेंटम था वो बिल्ड होता रहा होता रहा और लास्ट में ये मोमेंटम इतना ज़्यादा बड़ा हो गया कि sheikh hasina को अपने ही देश छोड़ के भागना पड़ गया। कहीं ना कहीं जब ये मोमेंटम बिल्ड हो रहा था तो sheikh hasina और उनके जो सलाहकार थे वो भी इसको ज़्यादा सीरियसली नहीं लिए। इसी बीच क्या होता है कि जितने भी वैसे एलिमेंट्स थे जिनका नज़र Bangladesh के ऊपर था, खास करके Pakistan का आईएसआई और चाइना, वो इन सब प्रोटेस्ट में अपने एजेंट्स को भेजते हैं, उनको फंड करते हैं और उनको और भी मजबूत करते हैं। और साथ में फुल कॉपरेशन मिला था Bangladesh के मिलिट्री का, जहां पे अगर वो चाहते तो इनिशियल डेज में इन सब प्रोटेस्ट को वो खत्म कर सकते थे, लेकिन क्या हुआ कि वो इनिशियल डेज में इस प्रोटेस्ट को खत्म नहीं किए बल्कि उसको और मोमेंटम गेन होने दिए। और एज अ रिजल्ट ये होता है कि आज हम कह सकते हैं कि कंप्लीट तरीके से Bangladesh में एक तख्ता पलट हो चुका है, जहां पे अभी के हिसाब से वहां के जो सर्वे सर्वा है वो आर्मी चीफ वकार जमान है। हालांकि कहीं से भी अब तक ये ऑफिशियल डिक्लेरेशन नहीं आया है कि Pakistan के अगले जो सुप्रीम लीडर या जो देश को संभालेंगे वो वहां के आर्मी जनरल ही संभालेंगे, लेकिन जिस तरीके से मोमेंटम बिल्ड हो रहा, आर्मी चीफ के द्वारा ये कहा जा रहा है कि वो इंटरिम गवर्नमेंट बनाएंगे। लेकिन इस चीज को समझिए कि अगर किसी भी तरीके से आईएसआई का इन्फ्लुएंस है इस प्रोटेस्ट में या इस तख्ता पलट में, तो Pakistan कभी भी नहीं चाहेगा कि Bangladesh में एक नॉर्मल सरकार बने, क्योंकि अगर किसी भी तरीके से Pakistan ये चाहेगा कि Bangladesh में एक नॉर्मल सरकार बने तो वो कभी भी इस प्रोटेस्ट में पार्टिसिपेट ही नहीं करता। और साथ में एक सबसे बड़ा चीज जो sheikh hasina के खिलाफ चला गया वो ये है कि साल 2009 से लेकर साल 2024 तक वही सत्ता में रही, और जब वो सत्ता में रहे तो जो अपोजिशन पार्टीज हैं, खास करके Bangladesh नेशनल पार्टी, उसके जो टॉप लीडर्स थे या तो उनको जेल में बंद कर दिया गया या तो वो हमेशा के लिए गुमनाम हो गए, यानी कि उनको मार दिया गया। तो जब किसी भी देश में सरकार काफी लंबे दिनों तक सत्ता में रहते हैं तो उनके खिलाफ जो नाराजगी है वो बढ़ते रहती है। तो एज ए रिजल्ट क्या होता है कि जो अपोजिशन में पॉलिटिकल पार्टीज रहते हैं वो कुछ भी कहते हैं तो काफी अच्छा लगता है। यानी कि देश में अगर कोई प्रॉब्लम भी रहता है तो सिर्फ अपोजिशन पार्टीज अगर कह देते हैं तो हमें लगता है कि जो रूलिंग गवर्नमेंट है ये बेहद बेकार है और जो अपोजिशन कह रहे हैं वो सही कह रहे हैं। साथ में अगर बात किया जाए तो वो अपोजिशन पार्टीज जो आज बढ़ चढ़कर क्लेम करते हैं, कल को अगर वही सत्ता में आएंगे, आएंगे तो उनके साथ भी ऑलमोस्ट सेम सिचुएशन रहेगा। और साथ में अगर बात किया जाए तो ये सब students या लोग bangladesh के जो आज इस तरीके से जश्न मना रहे हैं, चांसेस काफी हाई हैं कि जो सबसे अधिक सफरिंग होने वाली है आने, आने वाले दिनों में वो इन्हीं के ऊपर होने वाली है, क्योंकि sheikh hasina के ऑलमोस्ट जो फैमिलीज हैं वो प्राइमरीली आपके यूके में रहते हैं या तो अलग-अलग वेस्टर्न कंट्रीज में रहते हैं और उनका एज ऑलमोस्ट 76 हो गया था। तो चांसेस ये भी है कि वो क-, दोबारा इसके बाद कभी पॉलिटिक्स में नहीं आते। तो अगर मोर और लेस समझा जाए तो आने वाले दिन bangladeshियों के लिए काफी तकलीफ वाली होने वाली है। साथ में bangladesh में एक student wing है जिसका नाम है Islami Chhatra Shibir। इसके बारे में ये कहा जाता है कि इससे एसोसिएटेड जो लोग हैं उनसे रेगुलर Pakistan का आईएसआई मिलता रहा और Pakistan को रेगुलर फंड करता रहा चाइना। ये वही Pakistan है जो ना खुद की आज़ादी को बचा पाया, ना ही तो bangladesh की आज़ादी को वो बचने दिया। और साथ में जितना एक्टिव पार्टिसिपेशन Pakistan आर्मी या Pakistan के आईएसआई का है, अगर इसके आधा का आधा भी Pakistan आर्मी अगर अपने देश में फोकस करते तो आज Pakistan में भी टूरिस्ट जाते और Pakistan को एज एन टेररिस्ट नेशन नहीं जाना जाता। एक सिंपल सा रिजर्वेशन प्रोटेस्ट कभी भी इतना वायलेंट नहीं हो सकता है जितना वायलेंट इस प्रोटेस्ट को देखा गया। तो कहीं ना कहीं एक बहुत ही फुल फ्लैश तरीके से शुरुआती दिनों में सिर्फ students ही पार्टिसिपेट कर रहे थे और उसके बाद Pakistan के आईएसआई और चाइना के द्वारा इसमें इन्वॉल्वमेंट बढ़ाया गया और एज अ रिजल्ट ये होता है कि ये एक मैसिव तख्ता पलट के रूप में हमारे सामने आया। इस पूरे प्रोटेस्ट में नहीद इस्लाम, जो मोस्ट प्रोबेबली ये बीच वाला लड़का है, इसका नाम काफी बढ़ चढ़ कर आया। इसका नाम कुछ इस तरीके से आया जहां पे ये जो इनिशियल डेज में रिजर्वेशन को लेके प्रोटेस्ट हो रहे थे तो उस प्रोटेस्ट को ये ऑलमोस्ट लीड कर रहा था। और अगर इसके बारे में बात किया जाए तो ये डिपार्टमेंट ऑफ सोशियोलॉजी का Dhaka यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट है, लेकिन इसके बारे में भी बहुत सारे जो खबर है वो अब आने शुरू हो गए। सो इनके प्रोटेस्ट का जो फोकस पॉइंट था वो सिर्फ और सिर्फ sheikh hasina थी, लेकिन उसको कुछ इस तरीके से दिखाया गया था जैसे कि इनका जो नाराजगी है वो रिजर्वेशन को लेके है। और जहां तक बात किया जाए रिजर्वेशन के बारे में तो जिस तरीके से sheikh hasina के द्वारा रिजर्वेशन दिया गया था, यानी कि आउट ऑफ 100% 56% या कहीं कहीं उससे भी अधिक रिजर्वेशन दिया गया था, तो इसको भी देखने के बाद जो वहां के न्यूट्रल students थे वो भी काफी खफा हो गए थे और उसके बाद उनके कंसर्न्स को टाइम पे एड्रेस नहीं किया गया था। जहां पे बात किया जाए नहीद इस्लाम के बारे में तो इनको मल्टीपल टाइम्स पुलिस के द्वारा घर से ले जाया गया, लेकिन अब तक ये नहीं मालूम पड़ा कि जो इनको ले गया था अपने साथ वो पुलिस के आदमी थे या किसी ग्रुप से एसोसिएटेड थे। लेकिन वहीं पे जो मीडिया रिपोर्ट्स कहते हैं उसके हिसाब से नहीद इस्लाम को sheikh hasina के द्वारा जो पुलिस भेजे गए थे वो इनको ले जाते हैं और इंटरोगेशन किया जाता है और उनको फिजिकली अब्यूज भी किया जाता है, यानी कि मारपीट भी किया जाता है साथ में। नाहिद इस्लाम के द्वारा कुछ दिए गए प्रोटेस्ट के टाइम पे जो स्लोगन्स थे वो कुछ इस तरीके से थे कि आज हमारे हाथ में डंडा है लेकिन कल हमारे हाथ में आर्म्स रहेगा। सो एग्जैक्टली अगर आप इनके स्टेटमेंट्स को देखेंगे या जिस तरीके से इस पूरे प्रोटेस्ट को ये लीड कर रहे थे, बहुत कम चांसेस है कि बिना फॉरेन एलिमेंट का इन्वॉल्वमेंट का आप डायरेक्टली सरकार से लड़ भिड़ सकते हैं। और उसके बाद पूरे प्रोटेस्ट में ये जिस तरीके से सर्वाइव भी कर जाते हैं तो कहीं ना कहीं चांसेस काफी हाई लग रहा कि इनको काफी अच्छे तरीके से ट्रेनिंग दी गई है। जहां तक बात किया जाए Jamaat-e-Islami या Islami Chhatra Shibir के बारे में, दोनों एक ही हैं। इनको काफी अच्छे तरीके से Pakistan के आईएसआई के द्वारा ट्रेनिंग दिया गया है और एक भीड़ को किस तरीके से उग्र बनाया जाए उसके बारे में भी इनको काफी अच्छे तरीके से प्लान बना के दिया गया था। अगर आप इन सब चीजों को बहुत ही न्यूट्रल पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि आने वाले दिन हमारे लिए काफी मुश्किल होने वाले हैं, क्योंकि चांसेस काफी हाई हैं कि bangladesh से जो कॉमन सिविलियंस है वो भारत की तरफ भाग के आए। लेकिन आने वाला दिन जो वहां के बांग्लादेशी हैं लोकल, जो आज सपोर्ट कर रहे हैं Pakistan को या चाइना को या स्पेसिफिकली आईएसआई को, सबसे अधिक तकलीफ इन्हीं को होने वाला है, क्योंकि इस पूरे प्रोटेस्ट में जो bangladesh की जो सरकारी प्रॉपर्टी है उसको बढ़ चढ़कर नुकसान पहुंचा है। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Good bye.